नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। तो आप सबका ECC का Exam हो गया था ewing christian college को छः तारीख को। एक्चुअली मैं उसका एनालिसिस नहीं कर पाया था क्योंकि कोई रीज़न रहा होगा। <laughs> तो आज क्या है, मैं आपको बताने वाला हूँ कितने बच्चों ने अप्लाई किया था और कितने बच्चों ने वहाँ पे प्रेजेंट थे, मतलब अटेंडेंस कितनी रही। तो अटेंडेंस जो रही वो सेवेंटी परसेंट थी टोटल मिला के। लेकिन इंडिविजुअली बात करें तो बीए में seventy three percent, B S C bio maths में total seventy five percent, B com में सेवेंटी सिक्स परसेंट और बी सी ए में सिक्सटी टू परसेंट ये अटेंडेंस थी। Exam कहाँ हुआ था सबको पता है, बिशप जॉनसन में ऑफलाइन Exam हुआ था। तो टोटल बच्चे जो Exam में शामिल हुए थे वो थे चौवालीस सौ, मतलब चार हज़ार चार सौ बच्चे, ठीक है। अब मैं अगर इसका कंपैरिजन सीट के रेशियो के हिसाब से करूं तो टोटल सीट्स अगर मिला लें बीए, बीएससी, बायो मैथ्स दोनों का और बीकॉम, बीसीए का, इन चारों कोर्सेज़ का मिला लें तो ECC में प्रेजेंट टाइम में जो सीटें हैं वो पंद्रह सौ हैं, ठीक है। पूरा मिला के पंद्रह सौ सीटें हैं। बीए में सात सौ सीटें, बीएससी में छः सौ सीटें, बीए बीकॉम में एक सौ पचास से एक सौ साठ सीटें और सिक्सटी सीटें जो हैं बीसीए में हैं। अगर इनमें वो क्या बोलते हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट नहीं, टेन परसेंट जो उसका नहीं हुआ है, क्या बोलते हैं यार उसको, ई डब्ल्यू एस की सीटें अगर वो बढ़ती हैं तब ये सीटें और भी बढ़ जाएंगी थोड़ा जाके, ओके। तो ये हो गई कुल मिला के पंद्रह सौ के आसपास सीटें हैं। तो पंद्रह या पैंतालीस, चौवालीस सौ बच्चों ने एडमिशन मीन्स वहाँ प्रेजेंट थे जिन्होंने एंट्रेंस Exam दिया है। तो मतलब साफ है वन थर्ड को एडमिशन मिल जाने वाला है ECC में। वन थर्ड का मतलब हर तीसरे बच्चे को ECC में एडमिशन मिल जाएगा, समझ रहे हैं ना, क्योंकि बच्चे कितने हैं चौवालीस सौ, सीटें कितनी हैं पंद्रह सौ, तो वन थर्ड हुआ, वन थर्ड हुआ कि नहीं हुआ, मतलब तीन सीट पर, एक सीट पर तीन बच्चे हैं, समझ रहे हैं बात को, एक सीट पर तीन बच्चे हैं तो हर तीसरे बच्चों का एडमिशन कंफर्म है ECC में, ठीक है। अब डिपेंड करेगा कि कौन अच्छा स्कोर करता है, जिसकी रैंक अच्छी होगी, कट ऑफ यहाँ बनती नहीं है, जिसकी रैंक अच्छी होगी उसको एडमिशन मिल जाएगा। ऊपर के सात सौ बच्चे बीए, बीए में, ऊपर के छः सौ बच्चे बी, बीएससी में और ऊपर के एक सौ साठ, एक सौ, ये एग्जैक्ट डाटा मैं बता रहा हूँ। बाकी कोई ज़रूरी नहीं है कि जो ऊपर के सात सौ बच्चे ECC में आएंगे वो एडमिशन ले ही लें। भाई इलाहाबाद मैक्सिमम लोगों ने, सबने अप्लाई किया होगा इलाहाबाद, ऊपर से सात सौ बच्चों में अगर सात सौ आ जाता है उनका, सात सौ के सात सौ का एडमिशन हो जाता है मेन कैंपस में, तो सात दूनी चौदह सौ, चौदह सौ रैंक वालों तक को ECC में आराम से जगह मिल जाएगी। समझ रहे हैं ना, बिल्कुल समझ रहे होंगे। <laughs> तो ये है प्रोसेस। तो अच्छी बात है, बच्चे इस बार ECC में ज़्यादा अप्लाई नहीं किए थे, इसीलिए इसकी डेट कितनी बड़ी, लास्ट डेट तक मीन्स जब तक एडमिट कार्ड आ रहा था तब तक इसकी फॉर्म फिल करने की डेट थी। यही रीज़न था क्योंकि बच्चे अप्लाई नहीं कर रहे थे ECC में। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए आप, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। रिज़ल्ट भी इसका जल्द ही आ जाने वाला है, जल्द ही आने वाला है, आज नहीं जल्द ही आने वाला है। और इन्होंने कहा है, इनके ऑफिशियल्स ने कहा है न्यूज़पेपर में, तो शायद जल्दी आ जाए, पंद्रह तक आ जाए। हो सकता है कि इलाहाबाद वाले से, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से पहले आ जाए, ठीक है, क्योंकि बच्चे बहुत कम हैं, कॉपी जल्दी चेक हो जाएगी। बाकी कई लोगों को डाउट था कि पेन से नहीं, पेन पेंसिल से नहीं, पेन से करना था, और कई बच्चों ने पेंसिल से कर लिया। वो मैटर नहीं करता है, वो सब ठीक है, वो अपना उनका इशू है, क्योंकि उन्होंने, आप लोग केस भी कर सकते हो, क्योंकि उसमें साफ लिखा है प्रॉस्पेक्टस में भी और ओ एम आर सीट पे भी लिखा था कि पेंसिल का यूज़ करिए आप, तो वो मैटर कर नहीं करता है, क्योंकि उनको चेक करना होता है और पेंसिल थोड़ा इधर उधर हो जाता है। ठीक है, अब आने दीजिए, रिज़ल्ट को आने दीजिए, देखते हैं क्या होता है। कोई टेंशन मत लेना, ख्याल रखिए अच्छे से। एडमिशन तो पॉसिबिलिटी है सबको मिल जाए, क्योंकि हर तीसरे बच्चों को यहाँ तो वैसे ही मिल जा रहा है आराम से, और लगभग लगभग आधे बच्चे गायब हो जाएंगे। गायब का मतलब या तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय चले जाएंगे या किसी दूसरे विश्वविद्यालय में, ठीक है, ऊपर के बच्चे, तो सबको एडमिशन मिल जाएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए अपना।